नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विवेक भारत द्वाज आप देख रहे हैं हमारे चैनल टेक्नलोजी विद विवेक जहां मैं मोबाइल और कंप्यूटर टेक्नलोजी से जुड़े हुए वीडियोस लेकर आता रहता हूँ अगर आप वहारे चैनल पर नए है और आप ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को ज़रूर पैस कीजिएगा ताकि आपको हमारे लेटेस वीडियो नोटिफिकेशन जल से जल म आपके bank transactions किस तरीके से हुए हैं एक पूरे जो financial year में वह पता लगाने के लिए income tax department ने एक बहुत ही अच्छा option अपनी website पर लेकर आये हैं जिसमें की मालगी जी दोस्तों आप लोगों की पास कोई saving account में कोई FDs होती हैं आप लोग कुछ stocks खरीते हैं mutual funds में invest करते हैं bonds में invest करते हैं जितने भी आपके investment होते हैं वो सभी आपको एक page पर एक साथ दिखाई दे सकते हैं तो आए दोस्तों आपको बताते हैं यह कैसे किया जाएगा उसके लिए आपको जाना होगा e-filing की income tax department की website पर य उसके उपर भी मैंने dedicated video बना रखा है उस video का link भी मैं यहाई बटन में दे दूँगा आप वह भी वीडियो के आज लास्ट में देख सकते हैं दोस्तों यहां पर हम login करेंगे लॉग इन करने के लिए आप यहां पर जो तीन चीजे होती है अधार कार्ड पैन कार्ड और यहां से आप अधर यूजर आईडी तो हम यहां से जो है अपना पैन कार्ड लॉग इन कर रहे हैं यह आईडी पास पर डालने के बाद दोस्तों कुछ इस तरीके से यह इमेल आईडी और मॉवाइल नंबर है अब दोस्तों आपको करना क्या है यह जो आपको option देख रहे हैं e-file, authorized partner, services, pending actions इसमें आपको services में जाना है services में जाने के बाद दोस्तों सबसे आखरी में आपको एक option देख रहा है annual information statement का जी हाँ दोस्तों यही है वो option जैसी आप इस पर click करेंगे यह proceed करने के लिए बोलेगा और आपको redirect करेगा annual information system के home page पर compliance portal पर यह देखिए proceed कर कर यह हम यहाँ आगए है और जैसे कि दोस्तों आप देख रहे हैं यहाँ पर हमारा नाम और session timer अलग से शुरू हुआ है अब आप यह information इडिटेल पढ़ सकते हैं आप PDF में और किस तरीके से यह file download कर सकते हैं आपको चलना है AIS पर यहाँ instructions होने के बाद आप AIS पर आएंगे यह दोस्तों financial year selected है यह आपका नाम यहां से selected है अब आप देख रहा है taxpayer information summary यहाँ पर taxpayer information summary भी आ सकती है और annual information statement हम दोनों यह आपको download करके ओपन करके दिखाएंगे यहां से आप दोस्तों इसको download कर सकते हैं यह देखिए यह PDF बनकर आएगा और यह यहां से download हो जाएगा यह देखिए दोस्तों यह download हो चुका है अब download होने के बाद हम इसको जैसे ही आप open करेंगे तो दोस्तों यहां पर आपके pencard और pencard के साथ आपका date of birth जो है यहां पर लगने वाला है यह देखिए यह हमने pencard लिख दिया है और आपका date of birth जो होगा उसमें आपको माली जी आपको date of birth है 15 April तो आप लग यहां submit करेंगे देखिए दोस्तों यह open हो गया है यहां आप देख पा रहे हैं permanent account number pen यह हमारा आधान नंबर लिंक है यह name, email id, mobile number, date of birth इसी के साथ दोस्तों आप देख पा रहे है financial year assessment year यहां पर लिखा हुआ है यह हमारी depository आपको दिख रही है यह देखिए आप interest from deposits जो FTC deposit deposit है जो यहां पर purchases of securities units of mutual funds कितना mutual funds खरीता गया है यह भी आप यह process door draft value परा कर देख सकते हैं इस तरीके से दोस्तों आप जैसे ही इसको नीचे करेंगी यहां पर आपको और इसकी संबंदित जानकारी मिल जाएगी एन एक शर्स जो होते हैं कि किस तरीके से TDS जो है यहां स IDIS और taxpayer information summary इसी तरह से मैं आपको यह दूसरा option दिखा देता हूँ annual information statement यह आपको यहां से डाउनलोड करना है और हम उपर वाले option में PDF के साथ इसको डाउनलोड कर लेंगे डाउनलोड करने के बाद जो है दोस्तों मैंने आपको बताया आपको अपना pen card और pen card के बाद आपको अपनी date of birth का format देना है यहां पर लेका रहेंगे यह देखिए यहां पर आपको बताया जाएगा कि quarterly यह और ज्यादा डिस्क्राइब में आपको दिया गया है रिपोर्ट सिस्टम और यह आपको बता रहा है कि quarterly किस तरीके से आपका TDS और आपका जो इंट्रेस्ट आता है यह स्टेटर दे रखा है कौन-कौन से आपके यह एक्टिव है कौन से इनक्टिव है इसी तरीके से दोस्तों आप नीचे देख सकते हैं यह भी आपको के अंदर कितने स्टेटमेंट यहां से आप देख सकते हैं और आपको बहुत जादा आसानी हो जाएगी जब आप रिटन भड़ते हैं या आप लोग कहीं पर लिखकर रखते हैं और भूल जाते हैं कि आपने सालवर में कहां-कहां इन्वेस्ट किया है कहां-कहां से आपको वीडियो पसंद आया होगा इस वीडियो को जादा से शेयर कीजिए अपने दोस्तों में अपने परिवारों में और लोगों की मदद कीजिए उन्हें बताइए किस तरीके से जो है आप इन सभी कामों को अब अपने घर से बैठकर कर सकते हैं इसके लिए आपको अलग से कह जाकर यह सारी इंफॉर्मेशन लेने की जरूरत नहीं है दोस्तों मेरा नाम है बिवेग भारत द्वाच थैंक यू